बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मिज़ान अहमद हूँ and welcome back to our new vlog. तो नाज़रीन, रिटायर्ड जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब ने गुज़श्ता रोज़ एक स्टेटमेंट दिया है और ये बकौल जावेद चौधरी के, जो इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीबी माने जाते हैं, उनके वो एक सोर्स समझ लो इस्टेब्लिशमेंट की एक सोर्स है, चाहे वो और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के, चाहे वो रिटायर हो चाहे वो करंट हो, तो ये उनकी जो ख़बर होती है उन्हें अवाम तक पहुंचाते हैं। तो उनके बकौल जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब ने कहा कि अगर Imran Khan साहब हुकूमत में होते तो ये मुल्क ना होता। इस तरह का उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया है। तो इससे ये बात जो है ना, ये जो गुज़श्ता चौबीस घंटों में ये बात बहुत ही ज़ेर बहस है और ये इतनी गर्दिश कर रही है क्योंकि लोगों के सवाल बहुत उठ रहे हैं इस हवाले से कि फिर यानी जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब ने जो अपने एस चीफ आर्मी स्टाफ उन्होंने जो अपना लास्ट खिताब किया था, तो उसमें उन्होंने तो कहा था कि हमने पिछले साल ही फ़ैसला कर लिया था कि अब हम पॉलिटिकल इंजीनियरिंग नहीं करेंगे। ये स्टेटमेंट जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब ने 2022 में दिया था, नवंबर में अपने आखिरी खिताब में। 2022 में अगर उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया तो इसका मतलब 2021 में उन्होंने फ़ैसला किया। तो अब उनका ये स्टेटमेंट जो आ रहा है कि Imran Khan अगर होते तो ये मुल्क ना होता, इसका मतलब वो इन थे पूरी तरीके से पॉलिटिक्स में, पूरी तरीके से पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में वो इन थे। और फिर उन्होंने मज़ीद ये कहा कि पीटीआई की गवर्नमेंट और ये अगर ये लोग होते तो ये मुल्क ना होता। और Imran Khan साहब के हवाले से उन्होंने ये भी बताया कि मज़ीद के मैंने इनको मैसेज भी किया, बकौल जावेद चौधरी की जो वो कॉलम्स लिख रहे हैं उसमें उन्होंने बताया कि जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब ने मैसेज भी किया Imran Khan साहब को कि प्राइम मिनिस्टर साहब अभी आप एक मैच हारे हैं, अभी सीरीज़ रहती है, आप कौमी असम्बली से इस्तीफ़ा ना दें। तो इस तरह के वो स्टेटमेंट जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब खुद दे रहे हैं, यानी वो खुद एतराफ़ कर रहे हैं कि उन्होंने कोई पिछले साल नहीं, 2021 में नहीं, वो तहरीक अदम एतमाद तक पॉलिटिक्स में इंटरफेरेंस करते गए हैं। यानी पूरी तरीके से जो भी इस मुल्क में होता गया इन नौ महीनों में, जब तक जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब चीफ आर्मी स्टाफ थे, इस पर जो भी इस मुल्क ने फेस किया, इसके पीछे जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब ही थे। वही ये सब कुछ डील कर रहे थे, वही सब कुछ हैंडल कर रहे थे, वही पूरे निज़ाम को चला रहे थे। ये इम्पोर्टेड हुकूमत एक पर्दा था, उनके कंधों पर रख के गोलियाँ चलाई जा रही थी। क्योंकि जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब का इस तरह का स्टेटमेंट तो साफ वाज़ेह कर रहा है कि उन्होंने Imran Khan साहब को तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए निकलवाया। और आप लोगों ने खुद देखा कि प्राइम मिनिस्टर Imran Khan थे, वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब थे, लेकिन रातों रात वज़ीर आज़म हाउस के बाहर जो है वो कैदियों की वैन आ गई।
और कंटेनर्स जो है वो ला के रख दिए गए। क्या क्या किया आप सब, पूरी आवाम ने देखा ये सब। और फिर जो सिंध हाउस पे जो मंडियाँ लगी, जो लोग बिके, और होटलों में बाकायदा होटलों में जो है जो लोग लौटे हुए थे उनको होटलों में वीआईपी ट्रीटमेंट दिया गया, उनको सिक्योरिटी दी गई। और उन होटलों में जब तेईस मार्च से पहले जो है जो परेड होने लगती है तो सरमनी से पहले ये होता है कि जितने भी फ़ौजी अफसरान होते हैं वो अपने फैमिलीज़ को जो है ना होटल में बुक, उनकी जो होटल रूम होता है वो बुक करवाते हैं, ठीक। तो उसी रूम में ये तमाम जो मुनहरिफ अरकान थे वो मौजूद थे। तो इसका मतलब पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जारी थी, क्योंकि जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब ने ये जो इस तरह का जो स्टेटमेंट दिया ना, इससे साफ वाज़ेह हो रहा है कि उन्होंने अपने आप को खुद ही खुद ही उन्होंने अपने पैरों पे कुल्हाड़ा मारा है इस तरह का स्टेटमेंट दे के। अब इस हवाले से Imran Khan साहब ने जो है वो आज एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब की जो है फ़ौज को, इदारों को इनके ख़िलाफ़ इंक्वायरी करनी चाहिए और इनके ख़िलाफ़ पूरी इंक्वायरी हो, पता चले कि इन्होंने कौन सच्चा है तो कौन झूठा है, इस बात की पूरी फ़ौज को इंक्वायरी करनी चाहिए। जहाँ पता चले कि हम गलत हैं तो हमें अदालत में लेके जाएँ, जहाँ पता चले जनरल क़मर जावेद BAJWA साहब गलत हैं तो फिर उनका कोर्ट मार्शल किया जाए। बिल्कुल देखा जाए तो Imran Khan साहब की जो बात है वो तकरीबन सच साबित हुई है। Imran Khan साहब ने, अगर आपको याद हो, 25 मई को जो एक वाक़या पेश आया जिसमें इंतशार फैला, इतने लोगों को मारा गया, पुलिस ने इतने लोगों को मारा, उसमें Imran Khan साहब कहते थे कि ये इस ये हुकूमत नहीं करवा रही, ये इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है। और पुलिस भी, ये राना सनाउल्लाह साहब भी ये कह कह चुके थे, जब इमरान रियाज़ खान साहब ने बताया कि मैं जब जेल में था तो राना सनाउल्लाह साहब ने मुझे पैगाम पहुंचाया कि Imran Khan साहब को बता दो कि जो भी इस पर पर्चा करवा रहा है, ये जो भी जो भी टॉर्चर फेस कर रहा है, इसके पीछे हमारा हाथ नहीं है, जिन्होंने इसके ऊपर पर्चे कटवाए हैं वो बहुत बड़े लोग हैं। ये इमरान रियाज़ खान साहब ने भी बताया था। तो आप सब ने देखा ये सब कुछ होता, पूरी आवाम ने देखा, ये बात ढकी छुपी नहीं है। तो अब आ जाते हैं जी दूसरे पॉइंट में। तो दूसरा पॉइंट हमारा ये है कि इस हुकूमत ने चौदह अरब अमरीकी डॉलर का जो है वो डाका मारा है इस गवर्नमेंट ने, क्योंकि आईएमएफ कह रही है एलसीज़ खोलो। अब एलसी जब खुलेंगी तो वो हमारे पास जो रिज़र्व हैं वो हैं तकरीबन दो अरब अमरीकी डॉलर के हैं हमारे पास रिज़र्व। अब अगर हम उसको, और हमें तकरीबन दस अरब मज़ीद जो है वो चाहिए एल खोलने के लिए, और हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं कि हम चीज़ों को इंपोर्ट करें, एक्सपोर्ट करें। तो ये चौदह अरब अमरीकी डॉलर कहाँ गए, सवाल है। ये अगर कोई आम आदमी करता तो उसके ख़िलाफ़ इंक्वायरी होती, कोई कमज़ोर तबका करता तो उसके ख़िलाफ़ इंक्वायरी होती। तो ये हुकूमत ने चौदह अरब अमरीकी डॉलर कहाँ लगाए? ना आवाम को कोई सब्सिडी दी, ना आवाम को कोई रिलीफ दिया, ना पेट्रोल सस्ता किया, गैस सस्ती की, बिजली सस्ती की, ना अशिया खुर्दोनोश की जो कीमतें उन, उनको कम किया, कुछ भी नहीं किया। तो ये चौदह अरब अमरीकी डॉलर कहाँ चले गए, सवाल है।
ऊपर इसहाक डार साहब ने दो सौ पंद्रह रुपये लीटर पेट्रोल करके ज़बरदस्ती रोक के तो कहा कि मैंने बहुत बड़ा तीर मारा है। जैसे ही आईएमएफ ने दबाव डाला तो फिर जो है डॉलर को उन्होंने खुला छोड़ा, वरना ये तो मज़ीद मुल्क की मईशत को तबाह कर देते। खैर, अब आ जाते जी हमारे तीसरे इम्पोर्टेंट पॉइंट में। तो लाहौर हाई कोर्ट ने फ़ैसला कर दिया कि इलेक्शन जो है वो नब्बे रोज़ में हो, क्योंकि Imran Khan साहब ने जो असम्बलियाँ तहलील की हैं तो कानून के तहत तीन महीने में इलेक्शन हो जाने चाहिए। तो लाहौर हाई कोर्ट ने फ़ैसला कर दिया कि इलेक्शन कमीशन तीन महीने में इलेक्शन करवाए। ये उनको जो है, ये उनका आइनी हक है कि उनको इलेक्शन करवाना चाहिए, फ़र्ज़ है, सॉरी, उनका आइनी फ़र्ज़ है कि उनको इलेक्शन करवाना चाहिए और पीटीआई का आइनी हक है कि उनको जो है इलेक्शन नब्बे रोज़ में मिलना चाहिए। उसकी वजह देखें, तीन महीने बहुत होते हैं। इससे पहले भी इलेक्शन कमीशन ने जब Imran Khan साहब को तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए निकाला गया था, तो उस दौरान जब कोर्ट में बहस चल रही थी तो इलेक्शन कमिश्नर ने कहा था कि हम अब सात महीने तक इलेक्शन नहीं करवा सकते। अब अक्टूबर गुजर गया, अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक सात महीने गुजर गए थे, इलेक्शन को कोई ज़िक्र ही नहीं था कि हाँ जी अब हम इलेक्शन करा सकते हैं, इस काबिल है कि हम इलेक्शन करा सकते हैं। तो अब भी इलेक्शन कमीशन वाले जो है वो बहाना ढूंढ रहे हैं इलेक्शन ना करवाने का। ये इंपोर्टेड सरकार बहाना ढूंढ रही है। अदालत के इस फैसले ने इंपोर्टेड सरकार के और उनके सहूलतकारों के सर पर बहुत बड़ा बम फाड़ा है। अब इनको इलेक्शन करवाना पड़ेगा, अगर इलेक्शन नहीं कराएंगे तो तौहीन अदालत होगी और इन पर अगर इन्होंने नब्बे रोज़ पर इलेक्शन ना कराया तो आर्टिकल सिक्स भी लगता है, जो जिसकी बात की जो मज़ीद जो डिटेल में जि, जो जिसने समझाया है उनका नाम है एतज़ाज़ हसन। उन उन्होंने बहुत ही बड़े माहिर कानून है। उन्होंने ये बात बताई कि अगर इन लोगों ने नब्बे रोज़ में इलेक्शन ना करवाए तो इन पर आर्टिकल सिक्स लगेगा। तो खैर ये था आज का हमारा टॉपिक। तो अपने चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद।